हेलो गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस हमारे यूट्यूब चैनल में। अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। अगर आपको कॉलेज प्रोजेक्ट एक अच्छे से प्रोजेक्ट का तलाश में है, जो कि कॉलेज प्रोजेक्ट चाहिए आपको, तो आप सही जगह पे हैं, तो इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो जो आपको यहाँ पे दिख रहा है ऐड टू कार्ट, पिछले वाले वीडियो में हमने कुछ ऐसा ही एक्सप्लेन किया था, जो कि टोटली टू आवर्स का वीडियो बना था। और इसमें बेसिकली मैंने ये समझाने का कोशिश किया है कि बैकएंड से कैसे कोडिंग होता है। अगर हमारा कोई भी प्रोडक्ट को ऐड करना है किसी कार्ड में, तो क्या-क्या प्रोसेस से वो हो के कार्ड आइटम में जाके और कार्ड में कैसे ऐड होता है। तो इस वीडियो में फुल्ली हम ये आपको पूरा कॉन्सेप्ट वाइज कॉन्सेप्ट वाइज और साथ में साथ ही कोडिंग भी सिखाए हैं। तो अगर अभी तक आप हमारे चैनल का इस प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किए हैं, जो कि क्या है ई कॉमर्स वेबसाइट हम लोग बना रहे हैं, तो आप जाके एक्सेस कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल ही अभी लाइव चल रहा है और फ्री में है। तो चलिए आज का वीडियो हम लोग स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं।
तो हम आ चुके हैं एस टी एस में, और यहाँ पे हमारा एस टी एस में आज जो हम लोग वीडियो बनाने वाले हैं, तो आज हमारा वीडियो का मोटिव है कि हम कार्ड को जो हम गेट कर रहे हैं और ऐड कर रहे हैं, उस कार्ड को हम डिलीट कर दें, दो चार ए पी आई बना दें, जो कार्ड मान लो कोई कार्ड में ऐड कर दिया तो कार्ड से रिमूव कर पाए, डिलीट कर पाए। तो ये सब हम ए पी आई आज बनाएंगे। तो उसके लिए हम सबसे पहले आ जाते हैं अपना मेन पैकेज में, जो कि हमारा e com, e com dot, com dot e com है, और इसके अंदर हमारे पास सर्विस क्लास है। पहले हम सर्विस का इम्प्लीमेंटेशन कर लेंगे, जो कि कार्ड इम्प्लीमेंटेशन है। इसमें आ जाएंगे और फुल हम कोडिंग यहाँ पे करने वाले हैं। तो स्क्रीन हम बड़ा कर लिए कोडिंग का, और यहाँ तक हमारा पिछला बार हम सारा कार्ड को गेट कर रहे थे एक ही बार। हम पहले इसको हम क्रिएट कर लेते हैं, get card, get card by card ID, उसके बाद फिर हम उसको बनाते हैं, ठीक है। तो कार्ड को हमको गेट करना है कैसे, कार्ड आईडी से। तो बेसिकली हम कुछ नहीं करेंगे इसमें, बहुत इजी है को होगा ये, अगर आप हमारे चैनल को फॉलो कर रहे हैं तो। तो यहाँ पे गेट कार्ड बाय आईडी हम लिख लेंगे, और हमारे पास यहाँ पे हम इंट आएगा, हमारे पास इंट कार्ड आईडी, ठीक है। और उसके साथ ही साथ प्रिंसिपल हम ले लेंगे, जो कि हाँ स्ट्रिंग हम प्रिंसिपल वहाँ पे लेंगे कंट्रोलर में, स्ट्रिंग यूजर नेम। अगर वो यूजर नेम अपना लॉगिन होता है तभी उसका कार्ड हम दिखाएंगे, अदरवाइज ऑथराइज कर देंगे, अनऑथराइज कर देंगे, ठीक है, क्योंकि कोई भी तो नहीं देख लेगा ना किसी का भी डिटेल्स। तो यहाँ पे हम आ गए और इसको रिटर्न नल कर दिए।
तो हमारा ये हो चुका है, यहाँ पे रिटर्न नल वगैरह कर दिए। अब फिर हमें करना क्या है, यहाँ से हम अपना कोडिंग करना चालू करेंगे। तो this dot find this dot user repository होगा, उसमें हम एक मेथड को कॉल करेंगे फाइंड बाय ईमेल, जो कि ईमेल आईडी यूजर नेम से फैच करके दे देगा यूजर को। डॉट एल्स एल और एल्स थ्रो, अगर यूजर नहीं मिलता है इन द केस तो हम अपना एक्सेप्शन जनरेट करेंगे। रिसोर्स नॉट फाउंड एक्सेप्शन होगा हमारा, रिसोर्स नॉट फाउंड, जिसमें से हमारा ये आ रहा होगा रिसोर्स नॉट फाउंड कहाँ से आ रहा होगा हमारे पास, एक हम बना के रखे हैं ग्लोबली हैंडल करने के लिए एक्सेप्शन, वहाँ से हम लोग आ रहा है। तो इसमें हम बेसिकली क्या लिख देंगे, यूजर नॉट फाउंड, ठीक है बस। और ये हमको यहाँ से क्या मिल जाएगा, यूजर मिल जाएगा, ठीक है। प्रेस वन और कंट्रोल वन और असाइन विथ, तो एक साइड में ये कहीं वैल्यू बना दे रहा होगा ऊपर में, हमको जहाँ तक लगता है यूजर का। हाँ नहीं, यहाँ तो कहीं नहीं बनाया, तो फाइंड हम कर लेते हैं यूजर, कहीं तो बनाया होगा ये, तो कहीं नहीं बनाया, बेसिकली नहीं असाइन करा है तो कोई बात नहीं है, हम खुद से ही कर लेंगे। तो यूजर यूजर, ठीक है, हमारा यूजर नाम का बन चुका है। अब हमारे पास काम है, तो हमारे पास क्या है, card this dot card repository होगा, this dot card repository dot find by ID, और यहाँ पे हम कार्ड आईडी पास कर देंगे, साथ साथ में ही यूजर नेम भी पास कर देंगे, या फिर कार्ड आईडी सिर्फ पास कर देंगे। और ये हमारे पास card ID find find by card ID, तो क्या एरर दे रहा है, हम्म, कुछ तो है एरर, तो बेसिकली स्पेलिंग मिस्टेक है, तो ये अब ठीक हो गया। अब यहाँ से हमको कार्ड आईडी मिल जाएगा जो कि ऑप्शनल होगा। ऑप्शनल इस वजह से क्योंकि हम यहाँ पे हैंडल नहीं कर रहे हैं, हैंडल हम कस्टमाइज खुद हैंडल करेंगे। इसको हटाएंगे और डॉट और एल्स थ्रो, देख लेते हैं, डॉट और एल्स थ्रो, सॉरी थोड़ा डॉगी भूख रहा है, तो हम यहाँ बता देंगे कार्ड इसको नहीं मिल रहा है, तो card not found, F O U N D, ठीक है, यहाँ पे यूज़र नेम हम हटा देंगे, यूज़र जो लॉगिन होगा वो वही देख पाएगा अपना कार्ड, इसके वजह से, या फिर रहने देते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, तो अब हम ये चेक कर लेंगे, उसके बाद फिर भी ठीक है, लेकिन ये तो जो भी कार्ड प्रेजेंट रहेगा वो सारा दे देगा, तो हमको चाहिए जो यूज़र लॉगिन है उसी का चाहिए। यहाँ पे कोई भी यूज़र लॉगिन करेगा और उसका आ जाएगा। तो साथ में फाइंड बाय यूज़र एंड आपको कस्टम मेथड बनाना होगा वहाँ जाके रेपोजिटरी में। इसके लिए आ जाते हैं हम रेपोजिटरी में। तो रेपोजिटरी में आने के लिए बेसिकली हमारे पास ये जो दिख रहा है, तो बेसिकली हमारे पास ये कार्ड रेपोजिटरी है। इसमें आ गया find, find by user and, and card ID लिख देंगे, जो कि हमारे पास कार्ड आईडी यहाँ से हम आएंगे और इम्प्लीमेंटेशन से इस वाले कार्ड आईडी से हम लिख देंगे, यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। और फिर ये, और इसमें हम यूजर, यूजर जो कि यूजर हो जाएगा, और यहाँ पे हमारा कार्ड जो आ रहा होगा ये, तो ये हम कार्ड यहाँ पे हम लिख देंगे C R D card, R D card, आ, क्या आ रहा था, आईडी आ रहा था ना, तो इंट कार्ड कार्ड आईडी आ रहा था, तो वो लिख दिए। तो ये हम यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर चुके हैं, जो कि आपको ये दिख रहा होगा जो मेथड हम बनाए उसको यहाँ पे कर दिए। ठीक है, और, और, और एल्स तो लिख देते हैं यहाँ पे ताकि एक्सेप्ट डॉट और एल्स थ्रो हम लिख देंगे, लेकिन वहाँ पे यूज भी नहीं होगा और ऑल एल्स थ्रो, क्योंकि हम यहाँ पे ऑप्शनल लिखा के नहीं रखे हैं, तो हमको यहाँ पे ऑप्शनल लगाना पड़ेगा और यहाँ पे हमको लिखना पड़ेगा। तो ये ऑप्शनल हम जैसे लगाएंगे तो हमारे पास, तो यहाँ पे अब हमारा ऑप्शनल ऐड कर दिए। तो फिर आ जाएंगे हम अपना कार्ड सर्विस में। अब यहाँ एरर दिखाएगा क्योंकि हमको एल्स थ्रो करना पड़ेगा, और एल्स थ्रो इसके अंदर एक lambda functions new resource found, resource new resource found exception card not found, ठीक है। अब आ जाते हैं कंट्रोलर में, यहाँ पे हमें को मिल जाएगा तो मॉडल मैपर के मदद से हम इसको चेंज कर देंगे, this dot model mapper dot map, और यहाँ पे ये कोई दिक्कत नहीं। अब फिर हम यहाँ पे लिख देंगे जो कि क्लास का नाम होगा वो card C C R D card D T O dot class, कोई दिक्कत नहीं। अब आ जाएंगे कंट्रोलर में हम अपने, और ये कंट्रोलर जो हमारा दिख रहा है इस कंट्रोलर में आएंगे, कार्ड कंट्रोलर में आएंगे, और फिर हम यहाँ पे मेथड बनाएंगे जो कि होगा हमारे पास at the rate get mapping, get mapping, तो मैपिंग बाद में कर लेंगे। तो पब्लिक रिस्पॉन्स एंटिटी, और इसके अंदर हम लिख देंगे कार्ड डी टी ओ, और फिर get get card by ID, और हम आईडी से कार्ड गेट कर लेंगे, और यहाँ पे रिटर्न में नल डाल देंगे, रिटर्न नल, ठीक है। हमारे पास आईडी रहेगा वहाँ इंट कार्ड आईडी, जो कि शायद पाथ वेरिएबल से ले लें कार्ड आईडी क्या, या फिर हमको एक ये क्लास बनाना पड़ेगा फिर, तो पाथ वेरिएबल से हम ले लेंगे, ठीक है। और प्रिंसिपल, प्रिंसिपल और प्रिंसिपल आ जाएगा यहाँ पी, ठीक है। और इसको हम क्या करेंगे, काम कर लेंगे हम at the rate get mapping और फिर स्लैश, और यहाँ पे हमारा हो जाएगा ये, अ, कार्ड आईडी। तो स्पेलिंग थोड़ा सा यहाँ ध्यान रखना है, ये जो स्पेलिंग है पाथ वेरिएबल में ये और ये स्पेलिंग मैच होना चाहिए, ठीक है। और फिर हमको यहाँ पे एनोटेशन भी लगाना पड़ेगा जो कि at the rate path variable होगा, ठीक है, at the rate P A T H path variable, जो कि हमारे पास यहाँ आ जाएगा। और देख लेंगे हम आ रहा है कि नहीं। S Y S T E M system sys S Y S sys out कर लेंगे, और यहाँ पे हम लिख देंगे कार्ड आईडी, ठीक है।
और नेक्स्ट हमको करना क्या है, this dot card service dot यहाँ पे get all card, get all card by ID, और फिर यूजर में हम लिख देंगे पी डॉट गेट नेम और डाइट सीट्स, और हमको इसको असाइन कर लेंगे हमको जो कि डीटीओ में मिल रहा होगा, और इसी को हम यहाँ पे रिटर्न कर देंगे जस्ट। तो यहाँ पे हम रिस्पॉन्स एंटिटी के मदद से रिस्पॉन्स लेते हुए हम रिटर्न करेंगे। तो card by ID comma H T T P dot H T T P status dot हम यहाँ पे बता देंगे ओके। तो ओके स्टेटस भी आ गया, लेकिन हम बार-बार यहाँ हमेशा लगभग भूल जाते हैं। ये हम इंस्टेंस इसका न्यू कंस्ट्रक्टर के मदद से हम यूज कर लेंगे। अब हम इस प्रोग्राम को रन करेंगे और चेक करेंगे क्या सही रन हो रहा है या नहीं हमारे मुकाबले। अगर नहीं होगा रन तो फिर हम इसको सुधारेंगे जो हमेशा की तरह सुधारते आए हैं जैसे। तो यहीं पे हमें एरर मिल चुका है पहले ही। तो एरर है हमारा unable to create query, create नहीं कर पा रहा है ये, जो कि फाइंड यूजर और ID and card ID found from user transfers. तो कोई बात नहीं, हम सिर्फ यूजर्स कार्ड आईडी हम मतलब single by single card ID हम किसी का भी एडमिन निकाल सकता है, मान के चलते हैं ये अभी। तो ये हम एडमिन तो किसी का भी कार्ड आईडी देख सकता है ना। तो यहाँ पे हमको ये सब चीज़ रिमूव करना होगा। तो बस जो जो रिमूव करना होगा हम बता रहे हैं। अब इस फंक्शंस का इम्प्लीमेंटेशन में जाएंगे जो कि ये है, और ये हमारा यूजर नेम हम रिमूव कर देंगे, और ये इस वाले मेथड को रिमूव नहीं करते, हम सिर्फ कमेंट करके छोड़ देते हैं। यहाँ पे भी हमको यूजर नहीं मिल रहा होगा, हम चेंज कर देंगे। ये हम लोग सर्विस क्लास में हैं तो यहाँ से हम यूजर को भी चेंज कर देंगे। अब यहाँ पे एरर देख रहा है, इसका implementation class card repository, card repository में आ जाएंगे और ये यूजर को हटा देंगे, सारा एरर फिक्स हो जाएगा हमारा। सेव एज, कहीं पे भी एरर नहीं है। अब फिर से प्रोग्राम को हम रन करेंगे और चेक करेंगे। अभी भी एरर आ रहा है कहीं पे, चलिए देखते हैं एरर कहाँ पे है।
अच्छा, कार्ड रिपोजिटरी का हमको चेंज तो करना पड़ेगा ना मेथड के नाम। गेट कार्ड बाय आईडी, यहाँ पे हमारा मेथड ही चेंज करना पड़ेगा, या फिर कहाँ है अभी कार्ड कंट्रोलर में ना, कार्ड रिपोजिटरी में ये मेथड फाइंड बाय, यहाँ पे हम आईडी वगैरह भी नहीं देते, बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास रहता है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब रीरन कर लेते हैं। अब don't I I don't think अब कुछ हो रहा होगा हमारा एरर, और नहीं है एरर। हम यहाँ पोस्टमैन ओपन कर लेंगे, जो हम क्रिएट किए हैं उसको हम गेट करेंगे सिंगल कार्ड को, ठीक है। तो यहाँ पे आ गए हम पोस्टमैन में, एक और रिक्वेस्ट हम क्रिएट कर लेंगे, ऐड रिक्वेस्ट, जो कि गेट रिक्वेस्ट होगा। इससे पहले जो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा उसी को पूरा कॉपी कर लेंगे हम। इससे पहले हमको जितना भी दिख रहा है ये सब बंद कर देंगे, और एक गेट ऑल कार्ड दिख रहा है, बस इसको हम कॉपी करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे न्यू रिक्वेस्ट में आएंगे, गेट कार्ड बाय आईडी, और ये लिख लेंगे, और यहाँ पे हमारा वर्कबेंच ओपन कर लेंगे, वर्कबेंच, और ये वर्कबेंच ओपन हो गया हमारा। और यहाँ पे कार्ड पे आएंगे, बेसिकली हम देख लेंगे कौन सा कार्ड आईडी है हमारे पास। तो कार्ड आईडी वन है, तो हम यहाँ पे वन लिखेंगे और रिक्वेस्ट को सेंड कर देंगे। अनऑथराइज आ रहा है, बिल्कुल भी आना भी चाहिए। बेसिक ऑथ पे जाएंगे, सी सी वन पे अपने ले लेगा ये। और अब हम देखें तो इंटरनल सर्वर एरर आ रहा है, जो कि देखते हैं क्या एरर है। एरर है यहाँ पे find card the method is undefined, internal server error यहाँ पे कार्ड सर्विस में है, चेंज करना भूल गए ना, तो हमको यहाँ पे चेंज करना होगा। और यहाँ से हम देख लेते हैं this dot card repository dot find by ID, यही मेथड को हमको यहाँ लगाना है। तो इतना हम कॉपी करेंगे इसको और यहाँ पे आके बगल में पेस्ट कर देंगे और इसको उड़ा देंगे बस, और इसको रीरन कर लेंगे।
और जो मैंने बात बोला था यूजर वाला, तो वो भी हो जाएगा, बट हमको कस्टम क्वेरी लिखना पड़ेगा। तो अभी वो सब में हम ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं, प्रोजेक्ट को हम कंप्लीट करना चाह रहे हैं। तो हम अगर देख रहे हैं तो हमारा कार्ड डिटेल्स पूरा आ जा रहा है। तो एक हम लोग सर्विस बना लिए जो कि सब कुछ हमको डिटेल मिल रहा है, कैसे क्या क्या है, इतना सारा जेसन मिल रहा है हमको। तो हमने कार्ड को गेट कर लिया। अब कार्ड को डिलीट करने वाला बना देते हैं कि कार्ड को कैसे कोई डिलीट कर पाएगा वगैरह, ताकि थोड़ा सा इसमें कोई इशू ना हो कार्ड को डिलीट करने में। तो ये सर्विस बना, अच्छा कार्ड को डिलीट नहीं करते हैं हम यहाँ पे, कार्ड तो रहेगा यूजर का, एक बार जो कार्ड बन जाएगा वही कार्ड रहेगा। तो बेसिकली हमें यहाँ ये करना है, जो कार्ड रहेगा उस कार्ड आइटम्स को रिमूव करना है ना हमें। तो यहाँ पे हम कार्ड आइटम्स को रिमूव करेंगे। तो पब्लिक बेसिकली हम ये कुछ कर रहे होंगे, पब्लिक जो रिटर्न तो हमको पता है कि कार्ड डीटीओ हमको मिलेगा, ठीक है। और फिर री री मूव मेथड है तो कैमल केस में रखना कोशिश करेंगे, remove card item from from card. और नाम लंबा है बट कोई नहीं, थोड़ा सेंटेंस सब पढ़ने में लगेगा। और कोई भी रिमूव कार्ड करना है हमको, रिमूव कार्ड आइटम करना है कार्ड से, ठीक है। तो ये चीज़ मेथड है। यहाँ पे हमें कुछ लेना है तो हाँ बिल्कुल हम लेंगे, यूजर नेम लेंगे और प्रोडक्ट आईडी लेंगे हम यहाँ पे, ये कौन सा यूजर लॉगिन किया है, ठीक है। यहाँ पे यूजर नेम हम ले लेंगे, यूजर नेम, और यूजर नेम होगा हमारा कैसा होगा, स्ट्रिंग में होगा, कौन सा यूजर लॉगिन किया है, यूजर नेम और हमारा यूजर प्रोडक्ट आईडी, तो इन प्रोडक्ट आईडी, प्रोडक्ट आईडी, बस बेसिकली हमें इतना चीज़ ही चाहिए, हाँ ठीक है। तो उसके बाद हमें यहाँ लॉजिक सोचते हैं। पहले हमारे पास दिस डॉट यूजर है कि नहीं, dot find by email, find by email, और हम यूजर को फाइंड कर लेंगे, या फिर हमारे पास तो स्टेटमेंट पहले से ही लिखा हुआ है, इसको पूरा कॉपी करेंगे और यहाँ पे आके पेस्ट कर देंगे, ठीक है।
और ये पेस्ट हो गया। तो यहाँ पे यूज़र नेम का स्पेलिंग गलत हो गया, जो कि सही कर लेंगे। हमको यूज़र मिल जाएगा यहाँ पे, ये यूज़र मिल गया। अब हमारे पास प्रोडक्ट, अब बारी है प्रोडक्ट को, तो उस यूज़र को हम कार्ड को गेट कर लेंगे यूज़र का। तो user dot get card, user का कार्ड गेट कर लेंगे हम, ठीक है। और उस कार्ड का वेरिएबल में हम रख लेंगे इसको, कार्ड, कार्ड का वेरिएबल में रख लिए, ठीक है। उसके बाद फिर हमें क्या है, कार्ड को गेट किया, कार्ड से आइटम को गेट कर लेंगे। ये होता है बायडायरेक्शनल मैपिंग। कार्ड से आइटम को गेट कर लेंगे, गेट आइटम, आइटम्स हमारा मिल जाएगा। ये हमें किस टाइप में मिलेगा, आइटम का वेरिएबल में ही रखना पड़ेगा, सेट टाइप में बहुत सारा आइटम मिलेगा। अब यहाँ से हम आइटम से इरिटेट करेंगे, हर एक आइटम पे पहुँचेंगे, ठीक है। तो कैसे पहुँचेंगे हम देख लेते हैं। तो हमें पहुँचना है इससे कुछ ऐसा कुछ पहुँचेंगे हम कि तो items dot stream, spelling mistake, items dot stream dot map, ठीक है, स्ट्रीम डॉट मैप नहीं, हम स्ट्रीम यहाँ नहीं लगाएंगे, स्ट्रीम मेथड इरिटेट करके हमको रिमूव करना है, तो एक डिलीट करते जाना ना, तो एक मेथड आता है डिलीट करने के लिए, रिमूव इफ, ये जावा में इंट्रोड्यूस किया गया है रिमूव इफ, और प्रोसीजर इसका क्या है, लैम्डा फंक्शंस वगैरह ही लेगा ये भी। तो एक आइटम हमारे पास मिलते जाएगा जो कि आई नाम का आइटम मिलेगा, ठीक है। और इस आइटम को इरिटेट करेंगे हम लोग, तो और फिर इस आइटम को इरिटेट करेंगे और फिर प्रोडक्ट आईडी वगैरह मैच करेंगे, फिर यहाँ से हम रिटर्न भी करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम रिटर्न आईडी लिख देंगे आई, और यहाँ पे ये कर देंगे। तो अभी भी एरर है कुछ यहाँ पे जो कि, अ, मिस बोल रहा है, टाइप मिसमैच कन्वर्ट, हाँ टाइप मिसमैच क्या, not convert, convert from card item to boolean, card item से बुलियन में नहीं कन्वर्ट करने पाएगा। तो ये बेसिकली हमारे पास रिमूव, अगर कुछ रिमूव करेगा तो बताएंगे हम ना, तो इसके लिए हम बेसिकली एक बुलियन यहाँ पे ले लेंगे जो कि अगर रिमूव करेगा तो बुलियन में हम स्टोर कर लेंगे इसको। तो हम यहाँ राइट क्लिक करेंगे और चेंज मेथड।
आइटम टाइप, आइटम टाइप का क्यों चेंज करेंगे? तो बेसिकली हम रिटर्न वाला हटा देंगे। अभी अभी भी एरर है। एरर क्या होगा, द मेथड रिमूव प्रीडिकेट, तो ये रिटर्न वाला ही एरर है। तो पहले हम कोडिंग कर लेते हैं पूरा, उसके बाद देखते हैं लास्ट में। तो item, item dot get product हम यहाँ पे यूज करेंगे, जो कि इस वाले में हम यूज कर पा रहे एक ही लाइन में कोशिश करते हैं ना लिखने का हम। तो बेसिकली हम फिर से आ गए यहीं पे, फिर से हम एकदम स्टार्टिंग से करते हैं। तो ये आइटम्स हमारा मिल गया, आइटम्स डॉट और हमें रिमूव री डॉट रिमूव इफ, अगर इफ रिमूव करना है आई यहाँ पे ऐसे कुछ करके, ठीक है। तो आइटम जब मिलेगा तभी हमको रिमूव करना है, remove, I dot item dot get product, ठीक है, dot product ID, product ID equal to equal to यहाँ पे ये product ID, product ID, product ID हो जाएगा, तो हमें कुछ करना होगा, ठीक है। बस बेसिकली यही है, इक्वल हो जाएगा तो उसको रिमूव कर देगा बस। अब रिमूव किया है कि नहीं हमारे पास आ जाएगा, क्या रिमूव किया है कि नहीं, ये हमको बुलियन में देगा। रिटर्न क्या करता है, ये बुलियन रिटर्न करता है। तो ये हम बुलियन रिमूव इफ, अगर रिमूव करेगा तो बुलियन ट्रू हो जाएगा, नहीं करेगा तो नहीं होगा, ठीक है। तो बेसिकली हम गेट कहाँ से किए थे, ये कार्ड से हम गेट किए थे, तो ये कार्ड से ही ये आइटम को भी गेट किए थे, तो इसी तरह से हम सेट भी कर देंगे, ठीक है। तो ये रिमूव कर देगा, रिमूव करने के बाद हमारे पास हम डायरेक्टली वही कार्ड को सेव कर देंगे, मतलब कि यहाँ से ये आइटम से जो भी प्रोडक्ट का आईडी मैच कर रहा होगा वो उसको रिमूव कर देगा, ठीक है, इंटरनली। जैसे मान लो प्रोडक्ट आईडी हम यहाँ 1 पास किए हैं और हमारे पास यहाँ 3 प्रोडक्ट है जिसमें 1 2 3 है, तो 1 वाला प्रोडक्ट हट जाएगा इस आइटम से ऑटोमेटिकली, हटेगा तो ये 2 दे देगा। हमको चेक भी करना रहेगा तो हम यहाँ चेक भी कर सकते हैं हटा कि नहीं हटा, ठीक है, हमारे कंसोल में चेक कर सकते हैं। और उसके बाद फिर हम हमारे पास ये कार्ड आइटम आ रहा है यहाँ से, तो इसका, इस कार्ड को हम सेव कर देंगे तो ऑटोमेटिकली हमारा हो जाएगा, ठीक है। तो दिस This dot save this dot this dot card repo dot save entity नाम कार्ड, ये हो गया। और स्लैश वन कार्ड मेरा पास ये हो गया। अब इसको हम डीटीओ में लिख देंगे this dot mapper dot map dot save C A R T card D T O dot class, और ये हो गया खल्लास। और फिर हम यहाँ पे हम सिस आउट कर लेंगे, अगर डिलीट करेगा वो वाला चेक करने के लिए system dot out dot print L N. हमारा यहाँ कोडिंग का पार्ट खत्म हुआ, ट्रू है या फॉल्स है, रिमूव इफ वाला, ठीक है। अब हम आ जाएंगे यहाँ पे कंट्रोलर में, और कंट्रोलर में हमारा जब डिलीट होगा तो डिलीट मैपिंग ही बनेगा, बेसिक सा बात है। और प्रोडक्ट आईडी तो पाथ वेरिएबल से ही लेंगे, तो, अ, सेम है public, public response entity card DTO, और फिर इस कार्ड डीटीओ में हम क्या करेंगे, डिलीट, डिलीट, यहाँ हम नाम दिए थे ना अच्छा सा, वहाँ री रिमूव री या डिलीट लिख देते ना, delete delete card delete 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 card item from cart, ये हमारा मेथड है। और इस मेथड से हम क्या करेंगे, हमें यहाँ पे at the rate delete mapping D E L E T delete mapping मिल रहा होगा। इसमें से हम स्लैश, यहाँ पे हमारा क्या होगा स्लैश और फिर कार्ड आईडी मिल जाएगा, ठीक है, जो कि हमारा इंट कार्ड आईडी। और फिर हमारा पास प्रिंसिपल है, पीआर प्रिंसिपल पी मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हम रिटर्न में नल नल कर देंगे, ठीक है। बेसिक सा इतना कुछ करना है हमें। अब, अब हमें क्या करना है, this dot.
कार्ड सर्विस डॉट हमारे पास सबसे लंबा मेथड दिख रहा होगा रिमूव कार्ड आइटम, जिसमें से कार्ड आईडी तो ये ले लिया और ये पी डॉट गेट नेम, बस यहाँ तक हो गया, कोई नहीं, अब पूरा भी कंप्लीट हो जाएगा। और इसको हम रिमूव कर देंगे, जो कि रिमूव नाम से ही रखेंगे, new response entity card D T O, कोई दिक्कत नहीं ना। उसके बाद हम यहाँ पे रिमूव वाला कॉल कर लेंगे और H T T P status dot deleted है क्या कहीं नहीं, अपग्रेड, अप, अपग्रेड रिक्वेस्ट, और हम इसको रीरन कर लेंगे बेसिकली। और कार्ड आईडी हम पास, कार्ड आईडी वन है तो कार्ड आईडी दे देंगे, तो उस कार्ड आईडी से और प्रोडक्ट आईडी भी देना पड़ेगा ना हमें। ओ शिट, यहाँ पे हमको प्रोडक्ट आईडी देना पड़ेगा। कार्ड एक हम देख लेते हैं एक बार, एरर आएगा। स्ट्रिंग नाम और प्रोडक्ट आईडी देना है, नॉट कार्ड आईडी, ठीक है। यहाँ पे हमको प्रोडक्ट आईडी करना होगा, तो पीआईडी कर देते ना, पीआईडी स्मॉल में सारा, पीआईडी प्रोडक्ट आईडी और PID PID, okay not a problem. अब सब कुछ सेव चल रहेगा। पोस्टमैन में आ जाएंगे, एक रिक्वेस्ट क्रिएट हम कर लेंगे, ऐड रिक्वेस्ट, जिसमें से हमारा क्या होगा, रिक्वेस्ट कुछ ऐसा हो रहा होगा, जो कि हम क्या यहाँ पे delete product product from card item, ठीक है, और ये हो रहा होगा। अब हम डिलीट कैसे करेंगे, डिलीट हमारे पास डिलीट के लिए है लोकल होस्ट, हमारे पास ये है नाइन नाइन थ्री फोर, और यहाँ पास हमारे पास कार्ड है, और इस कार्ड आइटम में शायद अभी हम प्रोडक्ट देखे थे, प्रोडक्ट आईडी कितना है, टू है, तो इस प्रोडक्ट आईडी को हमको डिलीट करना है। तो यहाँ पे हम इस रिक्वेस्ट को सेंड करेंगे और ऑथराइज मिलेगा, यहाँ पे जाएंगे हम और बेसिक ऑथराइजेशन करेंगे, अब सेंड करेंगे, इंटरनल सर्वर एरर आया, अब ये सर्वर एरर को देखेंगे, और पीआईडी जो है पैरामीटर में, अच्छा पाथ वेरिएबल यहाँ लिखना पड़ेगा, at the rate P A T H path variable. अब प्रोजेक्ट को रीरन कर लेंगे तो हम सारा एरर को दिखाते जा रहे हैं कि एरर्स आते हैं तो आप लोग कैसे सॉल्व करोगे। तो ये हमारा हो चुका, रन हो चुका। अब यहाँ पे हम आएंगे, डिलीट पे क्लिक करेंगे और हमारे पास आइटम सक्सेसफुली डिलीट हो रहा होगा। हम नहीं है तो मतलब वो कार्ड आइटम से डिलीट हो चुका होगा। हम यहाँ पे देखते हैं get by cart item by ID. तो अब देखें आइटम्स हमारे पास ब्लैंक आ गया और यहाँ पास भी हमारे पास अगर हम देखें तो ये डिलीट किया है तो ट्रू यहाँ दे दिया जो आईडी मैच किया। ठीक है, तो आज का इस वीडियो में हम लोग सीख चुके हैं सारा कुछ, कार्ड का सारा कुछ हम लोग एपीआईज वगैरह सारा कुछ क्रिएट कर चुके हैं। नेक्स्ट आने वाले वीडियोस में हम यहाँ से उसके बाद हम लोग ऑर्डर कैसे प्रोसीड करेंगे कार्ड में डालने के बाद, ये चीज़ देखने वाले हैं।